हेलो बच्चा बाड़ी, how are you? Hope you all doing well. Welcome to Centum Academy YouTube channel, जहां पे हम हर दिन लेके आते हैं आपके लिए एक सवाल Art of Problem Solving में। तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक बहुत अच्छा सा सवाल। आइए पहले सवाल को पढ़ते हैं। इस सवाल में हमें दिया गया है समेशन ऑफ कॉट स्क्वायर और समेशन ऑफ कोसीक स्क्वायर। मैं ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो क्या डिटेल दिया गया है। और हमें पूछा गया है एक सीरीज़, तो हमें पूछा गया है एक सीरीज, इनफाइनाइट सीरीज है ये दोस्तों। तो आइए देखते हैं इस सवाल को हल कैसे करना है। सबसे पहले जब भी आपको एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो आप अपने दिमाग में एक रोड मैप बनाते हैं। तो जो चीज़ें दी गई हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए आप प्रॉब्लम को अटैक करने की कोशिश करते हैं। पर कई बार दोस्तों, कई बार दोस्तों हमें ऐसा लगता है कि अप्रोच ये होना चाहिए और निकल के आता है कुछ और। यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि भैया ये ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है कि ये सीक्वेंस सीरीज का सवाल है, ये मतलब चल क्या रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूँगा कि ये सवाल ना ही ट्रिग्नोमेट्री का है ना ही सीरीज का है, ये सवाल एक्चुअली LIMITS का है। जी हाँ, ये सवाल LIMITS का है। आइए देखते हैं कैसे। तो दोस्तों हम सबको मालूम है कि ये जो सीरीज़ है, ये जो सीरीज़ है इसमें अगर आप सिक्स को कॉमन ले लें तो हमें मिलेगा one by one square, one by two square, one by three square etcetera till one by n square, n tending to infinity. ठीक है, तो बेसिकली हमें निकालना है इसका limiting case as n tends to infinity. ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हमें कॉट स्क्वायर कोसीक स्क्वायर के समेशन के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो दोस्तों मैं याद दिला देना चाहूंगा सबको, हमारे जो दोस्त हैं वो जानते हैं कि if alpha, if alpha lies in the first quadrant, अगर कोई भी एंगल फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो उस क्वाड्रेंट में साइन अल्फा अल्फा से हमेशा छोटा होगा और alpha in turn tan alpha से छोटा होगा। ये सबको जानकारी है, राइट? हम सब जानते हैं ये इंफॉर्मेशन को। ओके, मतलब sine square alpha, alpha square और टैन स्क्वायर अल्फा में ये रिलेशन आएगा, है कि नहीं? अब दोस्तों अगर आप इसको रेसिप्रोकेट कर दें, सारे के सारे टर्म्स को रेसिप्रोकेट कर दें, तो आपको दिखेगा कि ये इनइक्वालिटी स्विच हो जाएगी। तो टैन स्क्वायर का रेसिप्रोकल कॉट स्क्वायर होता है और कोसीक स्क्वायर का रेसिप्रोकल और साइन स्क्वायर का रेसिप्रोकल कोसीकेंट स्क्वायर होता है। तो ये अपने पोजीशंस को स्विच कर लेंगे। ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम समेशन प्रोसेस लगाएंगे। तो अगर ये इनइक्वालिटी ट्रू है तो क्या हम कह सकते हैं कि अगर हम समेशन करें कॉट स्क्वायर अल्फा तो ये लेसर देन होगा summation of one by alpha square और ये होगा lesser than summation of cosecant square alpha.
ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब मान लीजिए दोस्तों कि हमारा जो अल्फा है, अल्फा है r pi by two m plus one, जो कि हमारे यहाँ पे प्रॉब्लम में स्टेटेड है। देखिए दोनों जगह पे r pi by two m plus one दिया गया है। तो चलिए अल्फा को r pi by two m plus one लिख देते हैं। तो अगर ये हम सब्स्टिट्यूट करते हैं तो हमारा जो समेशन बनता है वो कुछ इस प्रकार से होता है। So this will be lesser than, this will be lesser than summation one by, तो वन बाय में तो रेसिप्रोकल हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है, is lesser than summation of cosecant square r pi by two m plus one. ठीक है, तो यहां तक तो सब कुछ सही चल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। R equal to one to m, ठीक है, यहां भी r equal to one to m, यहां भी r equal to one to m. ठीक है दोस्तों, अब देखिए इस ये रिजल्ट तो हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में दे रखी गई है। ठीक है, तो कॉट स्क्वायर का जो समेशन है फ्रॉम वन टू एम ये दे रखी गई है। क्या दे रखी गई है? ये दे रखी गई है m to m minus one by three. ठीक है, और यहां यहां बेसिकली आप देख पा रहे होगे कि आपके पास कुछ ऐसा समेशन आ रहा है, one by one square, one by two square, dot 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 till one by m square. थोड़ा सा छोटा ही लिखना पड़ेगा क्योंकि हमें दूसरा रिजल्ट भी फिट इन करना है यहाँ पे। और cosecant square r pi by two m plus one का भी समेशन यहाँ दिया हुआ है, जो कि है टू, सॉरी, जो कि है m two m plus two by three. ठीक है, तो चलिए m two m plus two by three. ठीक है, चलिए दोस्तों, अब तो दोस्तों यहां पे हम मल्टीप्लाई कर देते हैं throughout with pi square by two m plus one whole square से। ठीक है, तो पूरे एक्सप्रेशन को मैंने pi square by two m plus one whole square से मल्टीप्लाई कर दिया, ताकि जो बीच में टर्म आए वो बेसिकली हमारा सीरीज से रिलेटेड टर्म आए, जो सीरीज, जिस सीरीज का सम हम खोजना चाहते हैं उससे रिलेटेड टर्म हमारा बीच में आए। ओके, तो यहां भी कुछ वही करते हैं, m two m plus two by three. ठीक है दोस्तों, अब आइए अब बात करते हैं, अब बात करते हैं सैंडविच थ्योरम की। सैंडविच थ्योरम क्या कहता है? हम सबको मालूम है सैंडविच थ्योरम। सैंडविच थ्योरम हम लोगों ने LIMITS में पढ़ा ही हुआ है। सैंडविच थ्योरम कहता है कि अगर कोई फंक्शन सैंडविच्ड है, अगर कोई फंक्शन सैंडविच्ड है जी ऑफ एक्स और एच ऑफ एक्स के बीच में, और हमें यह भी मालूम है, और हमें यह भी मालूम है कि the limiting value of the sandwiching function as x tends to a, that means जो सैंडविच करते हुए फंक्शंस हैं जी और एच, उनका limiting value as x tends to a both is L, then then The limiting value of f of x as x tends to a, that will also be L. यही कहता है हमारा सैंडविच थ्योरम, राइट? तो दोस्तों कुछ इसी प्रकार का सिचुएशन यहां भी बन के आ रहा है। अगर आप इसको माने कोई फंक्शन ऑफ m, मान लीजिए f ऑफ m, और ये हमारा फंक्शन है g ऑफ m, और ये हमारा फंक्शन है h ऑफ m, ओके। तो सबसे पहले तो ये देखने की कोशिश करते हैं कि जो g ऑफ m है और h ऑफ m है, क्या उनका limit as m tends to infinity same आ रहा है। अगर आ रहा है तो वही वैल्यू हमारी जो सम है इनफाइनाइट टर्म्स तक उसकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए चेक करते हैं, चेक करते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, लिमिटिंग वैल्यू लेंगे। Limiting value as m tends to infinity of this function. कौन सा फंक्शन है? Pi square, pi square by two m plus one whole square into m two m minus one by three, ठीक है, m टेंडिंग टू इन्फिनिटी है। चलिए इसको निकालते हैं फटाफट। तो यहाँ पे पाई स्क्वायर बाय थ्री तो हम बाहर ले सकते हैं क्योंकि कांस्टेंट है, और हमारे को मिल के आएगा two m square minus m by four m square plus four m plus one. दोस्तों यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा कि ये सिंपली इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी का लिमिट है, जहां पे एक polynomial in n is divided by another polynomial in m। और इतना ही नहीं दोस्तों, दोनों हमारे पॉलिनोमियल सेम डिग्री के हैं, डिग्री टू। तो ऐसे केस में जो हमारा लिमिट होता है वो होता है ratio of the coefficients of the leading term. तो ये हो जाएगा pi square by three into two by four, which is actually pi square by six, ठीक है। चलिए ये तो हुआ हमारे लेफ्ट हैंड फंक्शन का लिमिट। अब राइट हैंड फंक्शन का लिमिट क्या वही आएगा, चलिए देखते हैं वो भी। अब हम निकालेंगे limit m tending to infinity pi square by two m plus one whole square into m two m plus two by three, ठीक है। तो दोस्तों यहां भी पाई स्क्वायर बाय थ्री आप कॉमन ले सकते हैं और आपको मिलेगा एक quadratic divided by another quadratic. और इतना ही नहीं दोस्तों, दोनों क्वाड्रेटिक का डिग्री सेम है, तो यहां भी हमारा आंसर क्या होगा, यहां भी हमारा इस लिमिट का आंसर होगा ratio of the leading coefficients. So ratio of the leading coefficients means two by four, which means the answer is again pi by six, है कि नहीं? तो दोस्तों by sandwich theorem, by sandwich theorem हम कह सकते हैं कि one by one square, one by two square, one by three square, all the way till infinity, the limiting value of this will also be pi square by six. मतलब क्या दोस्तों, मतलब six, six plus six by two square, six by three square, all the way till infinity will be pi square. और दोस्तों यही है हमारा आंसर, यही है हमारा आंसर जो कि है option number, option number, option number, option number Option number C. तो यहाँ पे जो सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर सी है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा इस प्रॉब्लम से। जहां आपको लग रहा था कि प्रॉब्लम ट्रिग्नोमेट्री का हो सकता है या सीक्वेंस सीरीज का हो सकता है, वहां निकल के क्या आया कि ये प्रॉब्लम एक्चुअली LIMITS का था और ये आपको सैंडविच थ्योरम के ऊपर टेस्ट कर रहा था। Thank you so much for watching. Hope you enjoyed the video. Keep learning and stay safe.